hello dosto welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ कोई रिव्यू नहीं शेयर करने वाली हूँ। आज मैं आपके साथ छोटा सा vlog शेयर करने वाली हूँ। और बहुत दिन हो गए vlog की, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं vlog कर लेती हूँ और थोड़ा अपनी जो लाइफस्टाइल है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैं ज़्यादा बड़ा तो नहीं करने वाली हूँ ये वीडियो, बट मैं आपको आफ्टरनून तक का रूटीन आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए और मेरी पूरी वीडियो आप देखा करिए और एक लाइक तो ज़रूर कर दिया करिए दोस्तों। लगे वीडियो तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और जो नए हैं मेरे चैनल पे उनका welcome है और उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो दोस्तों, आज तो मैंने हेयर वॉश किए हैं, आप देख ही सकते हो मेरे बहुत लॉन्ग हेयर्स हैं, तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है हेयर वॉश करने में, बट हफ्ते में तीन दिन तो पक्का हेयर वॉश करना ही चाहिए आपने। वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हेयर्स के ऊपर, तो वो भी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो जल्दी वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आज मैं बहुत दिन बाद vlog बना रही हूँ और बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि शायद मैंने फर्स्ट और सेकंड vlog बनाया था, इसके बाद मैंने vlog नहीं बनाया। तो सुपर डुपर एक्साइटेड तो रहूँगी मैं हमेशा। आज मैं आपके साथ एक स्पेशल मेंबर को मिलाने वाली हूँ और वो जो स्पेशल मेंबर है वो बहुत खास है, तो ज़रूर मिलवाऊंगी। अभी तो सेवन थर्टी हो रहा है, मॉर्निंग का टाइम है और मेरे जो ससुर जी हैं वो ऑफिस चले गए हैं, तो उनका जो रूटीन था वो तो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई क्योंकि मॉर्निंग का टाइम होता है तो बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी होती है कि जल्दी जल्दी करें और कितने भी जल्दी उठ जाओ पर लेट तो होना ही होना है, तो इसलिए वो मैं शेयर नहीं कर पाई आपके साथ। बट जो भी मैं अभी इसके बाद करूँगी वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। स्किन केयर भी कंप्लीट कर लिया है, तो मॉर्निंग में जल्दी जल्दी तो कुछ हो नहीं पाता, बट मैंने स्किन केयर अभी जस्ट कंप्लीट किया और मैंने सिंदूर लगा लिया है बहुत अच्छे से, क्योंकि हमारे में जब हम हेयर वॉश करते हैं तो पूरा सिंदूर लगाया जाता है, बहुत शुभ माना जाता है उसको। और डेली तो सिंदूर हम लगाते ही हैं, बट जब हेयर वॉश करते हो तो स्पेशली बहुत प्यार से सिंदूर लगाना चाहिए। कुछ स्केच दिख रहा होगा और वो वॉल पे बना हुआ है। मैं अपने बेडरूम में नहीं बैठी हूँ क्योंकि बेडरूम में बाबू भी सोए हैं और मेरे जो हस्बैंड है वो भी सो रहे हैं अभी, और मैं दूसरे रूम में बैठी हूँ और जो कि वो मेरे देवर का रूम है। देवर का रूम मीन्स वो यहाँ पे ड्राइंग बनाते हैं अपनी, और, और जो स्टोर रूम बोलते हैं ना, बेडरूम कम स्टोर रूम है ये, इसमें जो भी सामान है हम लोग इसी में रख देते हैं और यहाँ पे वो ड्राइंग बनाते हैं अपनी। वो ड्राइंग में एक्सपर्ट हैं। उन्होंने कोई क्लासेस नहीं लगाए हैं, कुछ भी नहीं तो भी वो ड्राइंग उनकी इतनी अच्छी है, इतनी प्यारी है कि आपको मैं बता नहीं सकती। तो जो ये वॉल का जो स्केच है उन्होंने ही बनाया मैं वॉल का स्केच है मैं आपको ज़रूर दिखाने वाली हूँ। चलते हैं किचन में, नाश्ता बना लेते हैं, खाना बना लेते हैं। चलिए आपके साथ शेयर करेंगे और चलिए पहले आपको स्केच दिखा देते हैं। दोस्तों ये मेरे बेटे का नाम है अभी और मेरे देवर ने उसके लिए ये बाइक बनाई थी। जब उसका बर्थडे था 27 जून को तो उसकी बाइक आई थी तो उस उन्होंने यहाँ पे भी बाइक का स्केच बना दिया है। और ये हॉर्स है। देख सकते ब्यूटीफुल तरीके से ये स्केच बनाते हैं और ड्राइंग रेडी करते हैं। ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपको ये कैसा लगा स्केच।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं किचन में आ चुकी हूँ तो सबसे पहले मैं बाल बाँध लूँ, नहीं तो बाल खुले हैं तो अच्छा नहीं लगता है। मैंने बाल बाँध लिए हैं और पापा जी के लिए मैंने खाना जो बनाया था, अब उसको अच्छे से समेट लेती हूँ और थोड़ा किचन साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद आगे की प्रिपरेशन करूँगी। तो मैं अच्छे से पहले किचन साफ़ कर लूँगी और सारी जो चीज़ें हैं वो जगह पे रख दूँगी, उसके बाद ही मैं अपना आगे का काम करूँगी। तो यहाँ पे मैं किचन भी साफ़ कर ले रही हूँ। और आपको वॉल पे दिख रहा होगा ब्लू एंड स्किन कलर। तो पहले तो स्किन कलर था और आपको पता ही है कि हम रेंटेड रहते हैं। तो यहाँ पे मेरा मन था कि यहाँ पे ब्लू कलर करने के लिए। तो मेरे हस्बैंड ने ब्लू कलर कर दिया, बट वो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। तो पूरा हम लोग ने उसको घस घस के निकाल ही दिया और शायद वो कलर भी ख़राब था। तो इसीलिए हम लोग ने निकाल दिया और जल्दी ही कुछ अच्छा उस पर कलर हम लोग करने वाले हैं। और एक्चुअली दोस्तों ये टू बी एच के अपार्टमेंट है, बट इसमें कोई भी फर्नीचर नहीं लगाया हुआ है उन्होंने, तो सारा जो भी है वो हम लोग ने ही सेट करके रखा हुआ है। तो जो सुबह की सब्जी मैंने बनाई थी भिंडी की, तो वो मैं अलग निकाल के रख दूंगी और कढ़ाई को खाली कर दूंगी। यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ अपने लिए। मैंने अभी तक चाय नहीं पी है तो मैं चाय बना के पी लूँगी। चाय पीने के बाद एक अलग ही एनर्जी आ जाती है, तो पहले मैं चाय बना लूँगी और साइड बाय साइड दूध भी गर्म कर लूँगी। तो दूध इसलिए गर्म कर रही हूँ दोस्तों कि बाबू भी अब उठ ही जाने वाले हैं। और अब मैं कुकर लगा देती हूँ चावल दाल का। चावल दाल का कुकर लग जाता है तो ऐसा लगता है बस सारा काम हो चुका है। तो जो मैंने मॉर्निंग में सब्जी बनाई थी भिंडी की वो तो है ही, फिर रोटी बनाना रह जाएगा और दाल को छौंका लगाना रह जाएगा, तो इसीलिए मैं कुकर लगा के रख दे रही हूँ। फिर बाबू उठेगा तो उसको भी थोड़ा मैं टाइम दे पाऊँगी। तो यहाँ पे मैं कुकर चढ़ा दे रही हूँ गैस पे।
और अब मैं चाय पी लूँगी और आप छोटी सी ग्लास देख रहे हो, मैं, मुझे इसी में चाय पीना बहुत अच्छा लगता है। वैसे तो है हमारे पास कप। दोस्तों ये रहा मेरा बेटा छोटा सा और उसकी अब मॉर्निंग हो चुकी है। मैंने आपको बोला था ना मैं स्पेशल पर्सन से मिलवाने वाली हूँ तो यही है मेरा स्पेशल पर्सन। बहुत क्यूट है और बहुत नटखट है। तो अभी वो जय कर रहा है भगवान जी को। उसकी मॉर्निंग में फ़र्स्ट तो वो जय करता है भगवान को, ये बहुत अच्छी आदत है। तो इसके साथ मैं बेड पे ही टाइम बिता लूँगी थोड़े टाइम, उसके बाद फिर हम जाएंगे, फिर उसको नाश्ता देंगे, फिर वो नाश्ता करेंगे। अब मॉर्निंग हो चुकी है और अब इनकी मस्ती चालू हो गई है। अब सुबह सुबह उठने के बाद बच्चे के सर पे तेल रखा जाता है, हमारे यहाँ काजल लगाया जाता है। तो ये दो चीज़ तो करनी चाहिए बेड पे जब बच्चा उठ रहा है उसके बाद। तो अब उस वो आप सबको बाय कर रहा है। यहाँ दोस्तों मैं किचन में आ चुकी हूँ नाश्ता की प्रिपरेशन करने, क्योंकि अब सब उठ चुके हैं और सब एक एक करके नहा लेंगे, फ्रेश हो जाएंगे, तो तब तक सबके लिए नाश्ता भी बन जाएगा। तो आज मैं नाश्ते में poha बनाने वाली हूँ। तो बहुत इजी recipe है। मैंने ऑयल डाल दिया है, इसके बाद राई डाल दिया, कड़ी पत्ता डाल दिया और ऑनियन डाल दिया है। इसको अच्छे से थोड़ा रेडिश में होने देंगे ऑनियन को। आप सबने poha चैलेंज तो देखा ही होगा जो कि मैंने सास के साथ अपने किया था और आप सबने बहुत प्यार दिया उस वीडियो को। तो ऐसे ही आप सब हमारे साथ जुड़े रहे और ऐसे ही सपोर्ट करते रहे। तो यहाँ पे प्याज भी ब्राउन हो गया है, इसमें मैं हल्दी पाउडर डाल दूँगी। मिक्स कर लेंगे थोड़ा और हल्दी को थोड़ा सा पका लेंगे। इसके बाद टोमेटो डालूंगी। हाफ टोमेटो मैंने यूज़ किया है। टोमेटो स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है टोमेटो। अब poha डाल देंगे उसमें। और मैंने पोहे को धो के रखा हुआ था, तो अब मिक्स कर लेंगे और नमक डाल के पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत टेस्टी बना था उस दिन poha, बहुत जल्दी जल्दी में मैंने बनाया था पर बहुत टेस्टी बना था। और मेरा साइड बाय साइड कुकर भी हो चुका है और इसमें थोड़ा सा आप नींबू भी डाल सकते हो टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने बाबू के लिए सेरेलेक्स बना लिया है, तो उसको भी खिलाने के लिए दे दूँगी उसके डैडी को, तो तब तक उसके डैडी खिलाते रहेंगे। और मैं यहाँ पे अब दाल छौंक लूँगी। राई, जीरा, कड़ी पत्ता, गार्लिक डाल के। पीछे बाबू आ गए थे तो इसलिए मैं देख रही थी उनको। तो टोमेटो मैंने डाल दिया है, टोमेटो को भी अच्छे से चला लूँगी और थोड़ा सा पकने दूँगी।
उस गैस भी साफ़ कर लिया साइड बाय साइड ही और दाल डाल दूँगी। यहाँ पे मेरी दाल भी मैंने छोंक ली है। मेरा सारा काम हो चुका है, बस रोटियाँ बनानी रह गई हैं। तो रोटियाँ मैं जब हम लोग खाने के टाइम ही गरम गरम बनाऊँगी और सब गरम गरम खाएँगे रोटियाँ। तो ऑलमोस्ट सारा काम डन हो चुका है और सिर्फ नमक डालना रह गया है दाल में, तो ये नमक मैंने डाल दिया। तो चलिए अब मिलते हैं।
बहुत टाइम के बाद आपसे मिल रही हूँ। सेवन थर्टी को मैंने बात की थी आपसे और अभी डेढ़ बज रहे हैं दोपहर के। तो इतने टाइम के बाद मैं आपसे मिल रही हूँ। तो सारा काम मेरा फिनिश्ड हो चुका है, सब खाना खा चुके हैं, मैंने सारा किचन साफ कर लिया है, मैंने सब कुछ डन कर दिया और मैं अब आराम से आके बेड पे बैठी हूँ और बाबू भी सो चुके हैं, तो वो तो खाना खाने से रहे। आपने देखा ही होगा क्लिप में, इतना परेशान करते हैं खाना खाने के लिए, बिल्कुल वो खाना नहीं खाते हैं, तो बहुत परेशान करते हैं, उनको सिर्फ खेलना रहता है। तो आपने क्लिप में देखा ही होगा कितना मस्ती करते हैं। और आपको कैसा लगा मेरा बाबू ज़रूर बताइएगा। और आपको दिखाऊं वो कैसे सोया है। ये देखिए छोटा सा सोना सोया है। अपनी क्लिप देखी होगी है कि उसमें मम्मी जी और मैं बैठे थे और बाबू खाना, मैं बाबू को खाना खिला रही थी। तो तब ना मुझे मम्मी जी ने बहुत डांटा, बहुत डांटा और मुझे इतना बुरा लगा। तो बुरा तो नहीं, बट थोड़ा मैं परेशान हुई और मुझे वहाँ पे मम्मी की भी बहुत याद आई। तो बहुत डांटा, क्यों डांटा मैं आपको बताती हूँ और आपको वो सही लगेगा कि उन्होंने मुझे क्यों डांटा, क्योंकि मैं खाना नहीं खा रही हूँ। मुझ मैं वीडियो बनाने के उसमें मैं खाना पीना सब कुछ मैं मतलब भूल ही गई हूँ। थोड़ा बहुत जो भी मतलब खा लेती हूँ तो खा लेती हूँ, नहीं तो मैं वो भी मुझे मन नहीं करता। मुझे सिर्फ यही मेरे दिमाग में रहता है कि मैं कैसे वीडियो बनाऊँ, कैसे कंटेंट क्रिएट करूँ तो आपको अच्छा लगे और मेरे व्यूज़ बढ़े और मैं थोड़ा इम्प्रूवमेंट करूँ अपने आप में। तो मेरे दिमाग में वही सब चीज़ रहता। तो मैं खाना पीना आजकल ना बहुत कम खाने लग गई हूँ, तो इसलिए वो मुझे बहुत डांट रहे थे। मम्मी जी और मेरे हस्बैंड सब लोग डांट रहे थे कि आप खाना खाया करिए, खाना नहीं खाएंगे आप तो फिर कैसे करोगे काम, जब खाना खाओगे तभी तो काम करोगे ना, तो खाना पहले खाया करो फिर काम किया करो। तो वही सब बहुत कुछ बोल रही थी मम्मी। तो मुझे मम्मी की भी याद आ गई, भी ये सब देख के वो भी परेशान होती है कि आप खाना पीना खाया करो अच्छे से। और दोस्तों एक चीज़ आपको बताऊं, मेरा ऑपरेशन हुआ है सी सेक्शन से मेरी डिलीवरी हुई है और वन ईयर ही हुआ है। अभी ट्वेंटी सेवन जून को मेरा बाबू वन ईयर का कंप्लीट हो गया था। तो सी सेक्शन डिलीवरी की वजह से थोड़ा बहुत तो पेन ज़रूर रहता है। कमर में मेरा थोड़ा ना थोड़ा पेन रहता ही रहता है। इस वजह से मेरे हस्बैंड भी बहुत केयर करते हैं कि आप प्लीज़ खाना खाया करो। सब कुछ करो ना, पर खाना मत छोड़ो, खाना खाया करो। खाना खाने से आपको ताकत मिलेगी, फ्रूट्स खाने से आपको ताकत मिलेगी, बट मैं तो वो सब चीज़ कर ही नहीं रही हूँ। मेरे दिमाग में सिर्फ़ इतना कि मुझे व्यूज़ बढ़ाने हैं। और ये मेरा छोटा सा vlog था, आपको लाइक ज़रूर करना है। मैं आपसे बार बार कह रही हूँ कि इस vlog को आपको लाइक ज़रूर करना है। तो ये वीडियो इतनी शेयर करिए कि सबको पता चले कि सास बहू का रिश्ता बहुत अच्छा रहता है। और आप जैसी फैमिली अब मुझे मिल रही है, मैं उसमें भी बहुत हैप्पी हूँ। और ये फैमिली हमारी बढ़नी चाहिए तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर किया करिए और सब्सक्राइब करिए। आप नए हो तो आपको इस चैनल पे अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। तो आप मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए और मेरा साथ दीजिए। तो चलिए अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो या vlog के साथ। Bye, take care.